Praise the Lord, praise the Lord. सभी को जय मसीह की। मेरे अजीजों, बहुत बड़ा प्रकाशन है और आज, और एक अनोखा प्रकाशन है। क्या है प्रकाशन? आपने टाइटल समेत देख लिया होगा। बिल्कुल आज एक प्रभु ने ज्ञान दिया है वेश्यावृत्ति पर, यानी कि वेश्यावृत्ति पर, जिसने बहनें मजबूरन कारण या किसी ना कारण वेश्यावृत्ति में पहुँच जाती है। और मैं वेश्यावृत्ति की आज आपको, यानी कि वेश्या की जो एक परिभाषा है वेश्यावृत्ति की, है ना, उसकी एक परिभाषा मैं आपको बताऊँगा और कुछ एक रियलिटी बताऊँगा। देखो बहुत सारा है आज मेरे पास बोलने के लिए और सब कुछ बताऊँगा। पहले प्रार्थना करते हैं, धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर, सब कुछ तेरे ओर से हो पिता, मैंने बुद्धि ज्ञान नहीं, होली स्पिरिट तुम्हारी मदद करा। और आज हर एक बहन का, हर एक बहन का जीवन बचाया जाए पिता, सब उद्धार के योग्य है पिता, आपने सबके लिए जान दी है। तो कोई भी बहन, कोई भी महिला पिता जो इस व्यापार में मजबूरी के कारण किसी कारण पहुँच गई है, या शैतान को ले गया है, या पिता परमेश्वर कोई और फिजिकल के कारण नष्ट हुई गई है, उन सबका उद्धार कर और उनको लेके आ वापिस तेरी महिमा के लिए। हर एक की घट कमी घटी को आप पूरा करोगे। वचन, प्रार्थना, संदेश सब तेरा मैं सौंपता हूँ यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। बिल्कुल मेरे ज़रिए उद्धार का संदेश है हर एक बहन के लिए, हर एक महिला के लिए और हर एक के लिए। और आज मैं आपको कुछ कहानियाँ, यानी कि कुछ कहानी मतलब एक रियलिटी बताऊँगा और उन बहनों की जो मजबूरन या शैतान की ओर से देखो देह व्यापार में पहुँच जाती है, वेश्यावृत्ति पहुँच जाती है। देखो पाप पाप होता है, पर वो ये नहीं देखता कि मजबूरी नहीं, हाँ, लेकिन परमेश्वर चाहता है कि सबका उद्धार हो और हम और आप भी चाहते हैं। और अपने कमेंट बताना इस बारे में कि हम चाहते हैं कि कोई भी, देखो आज हो सकता है कि अगर हमारी गली में, हमारे मोहल्ले में कहीं भी आपको कोई वेश्यावृत्ति ऐसे देह व्यापार देखे तो हमें शायद उसे घृणा हो जाएगी, या हमें हो सकता है कि हम उससे नफरत करने लगे, या हम अपने आप को बचाने के लिए, बच्चों को बचाने के लिए, है ना, उससे मुँह फेर ले। ऐसा होना लाजमी है, ऐसा हो जाता है। लेकिन क्या हम प्रार्थना ना करें? क्या हम ये ना कहें कि उनका ये काम छूट जाए और प्रभु उनको क्षमा करे और प्रभु उनको लेके आए? देखो कारण कोई भी हो, गुनाह गुनाह होता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि हाँ मजबूरी में ठीक है, कारण कोई भी हो, चाहे मजबूरी हो, चाहे शैतान का हो, चाहे लालच हो, चाहे कुछ भी हो, लेकिन पाप पाप होता है। हाँ, पाप का प्रायश्चित है। और इन बहनों का जो, अ, देह व्यापार में पहुँच जाते हैं किसी भी कारण से, परमेश्वर उनको बचाए, हालेलुया, और उनको वापस लेके आए। तो आज आँखें खोलने का संदेश है, लेकिन इसका एक पार्ट भी है दूसरा, यानी कि दूसरा मतलब है एक बात भी है, लेकिन कुछ बहनें जिसे वे, अ, वेश्यावृत्ति नहीं बोल सकते, लेकिन फिर भी अपने शरीर को गंदा करती है, अपने, अ, पवित्र मंदिर को व्यभिचार में, फिजिकल में क्या करती है, लुप्त हो जाती है। कभी एक बॉयफ्रेंड, दो बॉयफ्रेंड, तीन बॉयफ्रेंड के साथ। बाइबल, पवित्र बाइबल उनको भी वेश्यागर्दी कहती है मेरे साथ। बिल्कुल मेरे तो आज हो सकता है बहनों को बुरा लगे, कि रियलिटी है, क्योंकि शरीर को गंदा करना ही पाप है। और ये वचन जो कहेगा, मैं उस वचन के तहत आपके पास आऊँगा, लेकिन ये वचन उद्धार का है मेरे अजीजों। और आज कैसे मुझे वचन मिला और इसका वचन मुझे कब मिला, मैं आपको सबको बताऊँगा। पहले प्रार्थना करेंगे कि परमेश्वर वचन के द्वारा हमारी सो, जीवन में सोगना प्रतिफल लाए। धन्यवाद करते पिता, धन्यवाद करता हूँ प्रभु जी, आज तो सबका उद्धार कर ताकि तेरे नाम की महिमा हो। आज हर एक बहन का, हर एक भाई का, हर एक परिवार का उद्धार हो जाए इस वचन के द्वारा, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। बिल्कुल मेरे तो भाइयों का भी इसमें फॉल्ट है, जिन बहनों को वो झूठी लालच से, शादी के लालच से फिजिकल करते हैं और फिर उनके गलत काम करके छोड़ देते हैं, मिसयूज करके, जिसे कहते हैं यूज एंड थ्रो। और मैं नहीं चाहूंगा कि कोई भी भाई नष्ट हो, क्योंकि परमेश्वर की ताड़ना उन पर भी पड़ती है। क्योंकि जितने भी व्यभिचार में महिला होती है परमेश्वर तो बचा लेता है, लेकिन जो मर्द होते हैं, जो छुप जाते हैं, परमेश्वर को न्याय करता है। हालेलुया। मेरे अजीजों, बात यह है कि कुछ साल पहले मैंने इस पे एक टॉपिक पे वचन दिया था और सेम वचन दिया था, लेकिन प्रभु का धन्यवाद हो कि फिर से मुझे ये टॉपिक मिला। और कैसे मिला मुझे ये टॉपिक, देखो कुछ साल पहले मैं एक जगह से आ रहा था रात के टाइम, क्योंकि आपको पता है जब विजिट करते हो तो रात हो जाती है, और जब टूर ज़्यादा लंबे होते हैं तो नाइट गाड़ी भी पकड़नी पड़ती है, रात को भी आना पड़ता है। तो मैंने देखा एक लड़की धूर्त कपड़ों में और बिल्कुल मेरी गाड़ी के साइड में खड़ी थी। तो उसका रूप वेश्यागर्दी जैसा था। हम सब जानते हैं, हम सब समझदार हैं, क्योंकि अगर रात के डेढ़ दो बज रहा है तो कोई भी लड़की बाहर इस तरह से नहीं खड़ी होगी। और इनफैक्ट अभी मैं पंजाब से आ रहा था, सुबह के साढ़े चार, साढ़े तीन, चार या ऐसे बजे थे, जब भी मैंने एक महिला को ऐसे ही देखा, तो वहाँ से प्रभु ने मुझे देखा कि कितने मजबूर में या कितने किसी कारण से, देखो अगर इनसे पूछा जाए तो ये रो देंगे। हर एक बहन जो इस देह व्यापार में आते हैं रो देंगे। क्यों रो देंगे? क्योंकि कोई भी, देखो कोई भी इंसान अपने शरीर को गंदा नहीं करना चाहता। क्यों करना चाहेगा? सबको इज्जत प्यारी है, सबको एक मान सम्मान चाहिए, लेकिन शैतान के कारण, मजबूरी के कारण या जबरदस्ती के कारण या किसी कारणवश वो इस पाप में गिर गए और गिरते चले आते हैं। और कुछ पाप तो बॉयफ्रेंड के कारण हो जाते हैं मेरे दोस्त। बिल्कुल कई बार मैंने कॉल आई, कई बार ऐसा हुआ है कि बॉयफ्रेंड ने धोखा दिया और उनको जिस्म की लत लग गई, व्यभिचार की लत लग गई, और फिर वो आगे बढ़ते गए और इस कारण से वो क्या हो गए, इस पाप में गिर गए। पैसा कमाने के पाप में, अपने जिस्म को है ना संतुष्ट करने के लिए पाप में गिर गए। लेकिन आज मैं चाहता हूं कि सबका उद्धार हो। आज मैं चाहता हूं कि हर एक बहन अगर इस पाप में चाहे चुपके से कर रही है, चाहे सरेआम कर रही है, अगर ये संदेश आपको पहुंच रहा है तो कृपया करके एक मौका प्रभु को भी देना अपने उद्धार का। मैं यकीन कहता हूं मेरा यीशु मसीह आपसे प्रेम करता, दुनिया आपसे नफरत करेगी। जितनी बहनें इस पाप में और जितनी बहनें व्यभिचार में है, अगर बॉयफ्रेंड के व्यभिचार में भी है वो, फिर भी पाप है मेरे से। तो देह व्यापार के लिए एक मौका होता है कि चलो मजबूरी है, लेकिन जो लड़कियां फिजिकल करती है बॉयफ्रेंड के साथ, उनके पास सब कुछ है, माँ बाप है, है ना, अ, परिवार है, क्रिश्चियनिटी है, सब कुछ है, फिर भी वो रुकती नहीं है अपने जिस्म को गंदा गंदा करने के लिए। क्या परमेश्वर को छोड़ देगा? वचन कहता है पाप की मजदूरी मृत्यु है, लेकिन फिर भी आपका उद्धार है मेरे लिए। जब, जब मुझ जैसे इंसान को प्रभु मन-, माफ कर सकता है तो आपको क्यों नहीं करेगा? मुझ जैसा सबसे दुनिया का सबसे बुरा इंसान आज परमेश्वर का दास है। हालेलुया। तो परमेश्वर मुझे माफ कर सकता है तो आपको भी माफ करेगा। आज उद्धार का संदेश है, बुरा मत मानना, जो सच है मैं वही कहूंगा, लेकिन मुझे पता है बहुत बहनें रोएंगे आज और उद्धार पाएंगे। लेकिन पूरा देख के जाना संदेश, जो देखेगा वो उद्धार पाएगा यीशु मसीह के नाम में, आमीन।
मेरे अजीजों, आज परमेश्वर ने वचन दिया है उद्धार का। देखो, पहला जो वचन है, सभी बैठेंगे बाइबल लेके, और अगर आप किसी ऐसी बहन को, ऐसी महिला को जानते हैं या किसी किसी लड़के को जानते हैं जो बॉयफ्रेंड के साथ घूमती है, तो उसको ये संदेश शेयर कर देना। मैं यकीन कह सकता हूँ उसका जीवन बदल जाएगा। हालेलुया। पहला वचन जो प्रभु ने मुझे दिया है वह है मत्ती 21 और उसका 31वां वचन। मत्ती 21 का 31वां वचन कहता है, यीशु मसीह ने कहा है, क्या कहा है? अगर मैं इसे शुरू से पढ़ूँगा तो आपको अ, अ, समझ आएगा। 28 से पूरा पैराग्राफ है एक। मत्ती 21 का 28 से, क्या तुम, क्या तुम सोचते हो किसी मनुष्य के दो पुत्र थे? उसने पहले के पास जाकर कहा, हे पुत्र, आज दाख की बारी में काम कर। उसने उत्तर दिया, मैं नहीं जाऊँगा, परंतु बाद में पछता कर गया। फिर पिता ने दूसरे के पास जाकर ऐसा ही कहा। उसने उत्तर दिया, जो जी हाँ मैं जाता हूं, परंतु नहीं गया। इन दोनों में से किसने पिता की इच्छा पूरी की? उन्होंने कहा, पहले ने। यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं। देखो यीशु मसीह कह रहे हैं, सच कह रहे हैं, मैं सच कहता हूं कि महसूल लेने वाले और वेश्याएँ तुमसे पहले परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करते हैं। प्रेज़ the Lord. हमसे पहले, क्योंकि आज किसी वेश्या यानी कि उन महिलाओं को जिन्हें ये वर्ड नहीं बोलना चाहिए, बहुत मजबूर, अ, होते होंगे या कारण से, अगर उनको सुसमाचार मिल जाए, यकीन मानो वो यीशु मसीह कभी नहीं छोड़ेंगे, उनको उद्धार मिल जाएगा। मेरे से उनको कम बैक की जरूरत है। आज मजबूरी में मर्दों के साथ गलत संबंध बनाना कोई शौक नहीं है, ये कारण कोई भी हो, लेकिन एक वचन, उद्धार का वचन उनको मिल जाए, मैं यकीन कह सकता हूं उनका जीवन बदल जाएगा। वो कभी उस लाइन को, उस पाप को नहीं देखेंगे। हालेलुया। मेरे से तो अगर आज कोई भी महिला, कोई भी बहन, कोई भी लड़की वचन सुन रही है और उनके जीवन में ये वचन जा रहा है, तो कम बैक है आपका, कम बैक है प्रभु यीशु मसीह में, वापस आ जाओ। अरे आप सोच रहे होंगे मेरे घर का खर्चा क्या चलेगा, मेरे घर में कोई नहीं कमाता, मैं इस कारण से अपने घर को पाल रही हूँ। छोड़ के तो देखो, परमेश्वर आपको सारी आशीष देगा। अरे शरीर को गंदा करके कौन सा आप महल खड़ा करोगे? कर भी लोगे तो क्या टिकेगा? वो गिर जाएगा। बीमारी ले, ले रहे हो आप अपने शरीर में, वो बीमारी का इलाज नहीं है। लेकिन दुख मुझे उनका होता है जो बहनें समझदार है, पढ़ी लिखी है, क्रिश्चियनिटी में है, फिर भी बॉयफ्रेंड के साथ फिजिकल हो जाती है, सेक्स करने लगती है, मना नहीं कर पाती। और आज इससे ब्रेकअप हो गया, इससे फिजिकल करा, दो साल बाद एक लड़का मिल गया, उससे दोस्ती हुई, फ्रेंडशिप हुई, लवरशिप हुई, तुरंत पांच दिन बाद ही फिजिकल हो गए। फिर उसके बाद तीसरा मिल गया, फिर सब कुछ छोड़कर बस किसी और से शादी कर ली। कितनी बार शरीर गंदा करा। लेकिन अगर आज आप भी हो तो आपका भी स्वागत है मेरे अज़ीज़ों, क्योंकि जो वचन कहता है मैं वही कहता हूं मेरे अज़ीज़ों, क्योंकि पवित्र बाइबल की कोई भी बात असत्य नहीं है।
इसलिए, और मैं क्यों कह रहा हूं, देखो मैं हमेशा कहता हूं फिजिकल होना, सेक्स यानी कि जिसे बोलते हैं फिजिकल, सिर्फ पति पत्नी को अलाउडेड है। यीशु मसीह ने खुद कहा है, वचन में परमेश्वर ने कहा है, ताकि वंश उत्पन्न हो, आशीषित हो, सिर्फ पति पत्नी। अगर पति पत्नी के अलावा सिर्फ पति, वो भी शादी के बाद, ये नहीं वो हमारी होने वाली पत्नी है, है ना, या हो-, होने वाला पति है तो कोई बात नहीं, बहुत लोग ऐसा करते हैं, पाप को अंजाम देते हैं और बर्बाद हो जाते हैं। सिर्फ शादी के बाद पति पत्नी को अलाउडेड है बस। अगर उसके बाद या उससे पहले पति पत्नी के संबंध के बाद कोई भी लड़का लड़की किसी की लाइफ में आता है, शादी के बाद शादी से पहले, मायने नहीं रखता, लेकिन पाप पाप है, तो वो वेश्यागर्दी कहलाती है। वो उसी कटघरे में आता है, क्योंकि एक तन सिर्फ पर पति पत्नी के लिए, अगर उसके बाद कोई भी एक तन करता है, चाहे कुंवारे में करे, शा-, शादी के बाद बात है, यानी कि किसी और के साथ कर रहा है, पति पत्नी को छोड़कर कुंवारे में कर रहा है बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड साथ, वो भी, और शादी के बाद किसी और के साथ, चाहे वो पति हो चाहे पत्नी हो, कर रहा है, तो वो वेश्यागर्दी में आता है मेरे अंदर। क्योंकि बाइबल क्यों कहती है, पवित्र बाइबल का वचन है, मेरा नहीं। निकालेंगे हम पहला कुरिन्थियों छह अध्याय का सोलह, पहला कुरिन्थियों छह का सोलह में लिखा है, क्या तुम नहीं जानते कि जो कोई वेश्या से संगति करता है वह के साथ एक तन हो जाता है, क्योंकि लिखा है वे दोनों एक तन होंगे। अब यहां पे आता है वेश्या से संगति करना। बाइबल ये नहीं कहती वेश्या से संगति मत करो, गर्लफ्रेंड से कर लो, है ना। बाइबल ये कहती है जो एक तन होता है पति पत्नी के अलावा, वो इसी कटघरे में आता है। मैं नहीं चाहता कि कोई भी बहनें ये ठप्पा अपने पे ले। मैं ये चाहता हूं कि छोड़ दे सारे काम, बॉयफ्रेंड बनाना, गर्लफ्रेंड बनाना, जितने भाई हैं मैं उनको भी कह रहा हूं, क्योंकि सजा तो देखो मिलेगी जरूर। जब यीशु मसीह के पास एक महिला को लेके आए थे दोष लगाने के लिए, तो यीशु मसीह ने इसको क्षमा तो करा था, व्यभिचार में पड़ा, लेकिन वो अकेली आई थी, मर्द नहीं था। तो क्या परमेश्वर, क्योंकि उसके गुनाह तो क्षमा हो गए स्त्रियों के, लेकिन मर्द के गुनाह क्षमा क्यों नहीं होंगे? क्योंकि वो प्रायश्चित नहीं, वो भाग गया, छुप गया। लेकिन वो कभी भी परमेश्वर में कहाँ छुपेगा? जिस दिन परमेश्वर के नजर में आ गया, नजर का मतलब परमेश्वर ने उंगली रख दी, उसी दिन उसका लेखा लिया जाएगा। दाऊद भी बच नहीं पाया था पाप करके, और दाऊद की करने के बच्चों के आगे आई थी। अगर आप मर्द हो और आपने ये काम कर रखा है, आप वेश्यागर्दी के पास जा रहे हो, आप बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के पास जा रहे हो, तो सावधान होना, आप पर आपकी संतान पर श्राप आने वाला है, क्योंकि अगर आप प्रायश्चित नहीं कर रहे तो बेशक आप सोच रहे होंगे मैं तो जवानी में क्या था, अब क्या होगा, फिर भी आएगा, क्योंकि आपने गुनाह छुपा लिया है, और जो छुपाता है उसकी काम सफल नहीं होते। खुद पवित्र बाइबल कहती है, मैं कोई भी वचन पवित्र बाइबल के बाहर नहीं देता हूं मेरे से। तो कड़वा होता है लेकिन वचन के अकॉर्डिंग होता है, लेकिन जीवन को सवाल देता है। हालेलुया। आज कितनी बहनें का उद्धार होगा, कितनी बहनें कहेगी कि हम तो बॉयफ्रेंड बना रहे हो, हमें भी ऐसा बोल दिया। बिल्कुल मेरे जीतो, क्योंकि शरीर को गंदा करना महापाप है, और जो शरीर को गंदा करेगा परमेश्वर उसे नष्ट कर देगा। वचन साफ कहता है मेरे जीजो, क्योंकि एक तन, मैं फिर कहता हूं, पति पत्नी को अलाउड है मेरे अजीजों। उसके बाद जो भी करता है वो पाप करता है, महापाप करता है।
इसलिए आज ये वचन संभल जाओ, अंत के दिन चल रहे हैं। देखो यीशु मसीह दयालु है, क्षमा करने वाला है। वचन निकालूंगा लूका सात अध्याय का, लूका सात का, लूका सात अध्याय का छत्तीस पढ़ूंगा। लूका सात का छत्तीस से क्या लिखा है? फिर किसी फरीसी ने उससे विनती की कि वह उसके साथ भोजन करे। अतः वह उस फरीसी के घर में आ जाकर भोजन करने बैठा। उस नगर के एक पापनी स्त्री ये जानकर कि वह फरीसी के घर में भोजन करने बैठा है, संगमरमर के पात्र में इतर लाई। वो स्त्री जान गई यीशु मसीह उद्धार करता है। वो पापनी स्त्री थी, पापनी स्त्री थी, और उसके पांव के पास पीछे खड़ी होकर रोती हुई उसके पांव के आंसू से भिगोने लगी और अपने सर के बालों से पोंछने लगी और उसके पांव बार बार चूमने कर इतर डाला। ये देखकर फिर से उसे बुलाया था। उसने मन में सोचने लगा, यदि ये भविष्यवक्ता होता तो जान लेता ये स्त्री जो उसे छू रही है वह कौन और कैसी स्त्री है, क्योंकि ये तो पापनी है। मैंने कहा था ना, कोई भी इंसान देखो वो है मर्द, लेकिन वो क्या कर रहा है, नफरत कर रहा है एक पापनी स्त्री से। कोई भी इंसान कितना भी होगा वो नफरत करेगा, अरे ये, ये हमारे मोहल्ले को गंदा करेगी, लेकिन जब व्यभिचार का मौका मिलेगा तो पीछे नहीं हटेगा, है ना। लेकिन उनको भी उद्धार चाहिए, उनको भी उद्धार चाहिए। हालेलुया। मेरे अजीजों, आज नफरत ना करें। मैं ये नहीं कह रहा उनके पास आए, लेकिन अगर आप बहन है और किसी को जानते हो तो उसे सुसमाचार सुनाएं। और इंटरनेट पे अगर कोई ऐसा देख रहा है, कोई भी बहन बॉयफ्रेंड के चक्कर में है, वो निकलना चाह रही है, वो अपने शरीर को इस सेक्स की आदत से, इस एडिक्शन से, इस व्यभिचार से निकलना चाह रही है, और चाहे वो वेश्यागर्दी में हो या वो देह व्यापार में हो या फिर वो बॉयफ्रेंड के एडिक्शन में हो या फिजिकल एडिक्शन में हो, तो स्वागत है उसका। और कोई भाई भी है, कोई मर्द है, कोई भाई है, शायद कोई भी है, तो उसका भी स्वागत है मेरे साथ। उद्धार पा लो, परमेश्वर माफ कर देगा। मुझे, मुझे माफ करा है, आपको भी माफ करेगा। बस अपने शरीर को गंदा मत करो, चाहे मजबूरी हो चाहे कोई भी हो मेरे अजीजों, क्योंकि जब प्रभु की तलवार चलेगी तो ये नहीं दिखेगी मजबूरी क्या है। एक मौका प्रभु दे रहा है आपको, लिखा है। और यीशु मसीह आगे क्या कहते हैं, जिसका जैसा माफ किया वो वैसे प्रेम करेगा। जब हम आगे वचन पढ़ेंगे तो परमेश्वर ने उस पापनी स्त्री को जो पूरे एरिया की पापनी थी माफ करके घर भेज दिया, उद्धार पा लिया। हालेलुया। जब वो घर गई होगी तो क्या वो, वो काम करेगी? अरे वो लोगों को लेके आएगी कि यूहन्ना चार में क्या लिखा है, एक पापनी स्त्री, या वहां भी तो लिखा है पांच पति कर चुकी है, छठे जिसका साथ रही वो भी पति नहीं है। और फिर यीशु मसीह को उद्धार करते हुए वही स्त्री पूरी जगह ढूंढोरा पीटती है और क्या करती है, लोगों को लेके आती है सुसमाचार सुनाने के लिए। हालेलुया। आज इन पापों को छोड़ दो मेरे लिए। प्रभु ने यीशु मसीह ने आपका स्वागत करा है। मैं अंतिम वचन के, प्रार्थना करूँगा। और प्रभु यीशु मसीह बहुत प्रेम करते हैं, पापों को क्षमा कर देंगे। मेरे पापों को क्षमा करा है, मेरे अपराधों को धोया है, वो आपको भी करेंगे। देखो एक वचन है यहाँ पे, यूहन्ना आठ पढ़ूँगा, यूहन्ना आठ में लिखा है, परंतु यीशु जैतून के पहाड़ पर गया और भोर को वह मंदिर, मंदिर में आया। सब लोग उसके पास आए और वह बैठकर उन्हें उपदेश देने लगा। तब शास्त्री फिर से एक स्त्री को लाए जो व्यभिचार में पकड़ी गई थी और उसके बीच में खड़ा करके यीशु से कहा, हे गुरु, ये स्त्री व्यभिचार करके पकड़ी गई है। व्यवस्था में मूसा ने हमें आगे दिए कि ऐसी स्त्री को पर पथरा पड़े। देखो स्त्री व्यभिचार में पकड़ी गई है, लेकिन व्यभिचार अकेले से नहीं होता, वो मर्द को नहीं लाए। हो सकता है उनको जानता हो, हो सकता है उनकी जान पहचान का हो, हो सकता है उनमें से कोई हो, है ना, लेकिन उनकी इज्जत के कारण उसको नहीं लाए, है ना, लेकिन स्त्री को लेके आए। अतः तू इस स्त्री के विषय में क्या कहता है? अब यीशु मसीह क्या कहते हैं? उन्होंने उसके ऊपर रखने के लिए ये बात कही ताकि उस पर दोष लगाने के लिए कोई बात पाए। परंतु यीशु झुककर उंगली से भूमि पर लिखने लगा। जब वह उससे पूछते ही रहे तो उसे सीधे होकर उससे कहा, तुम में जो निष्पाप है वही पहला पत्थर मारे। तुम में जो निष्पाप है, हम में से नहीं, क्योंकि यीशु मसीह निष्पाप थे, पत्थर मार सकते थे, तुम में से। और वह झुक झुक कर भूमि पर उंगली से लिखने लगा। परंतु यह कह सुनकर बड़ों से लेकर छोटे तक एक एक करके सब निकल गए और यीशु अकेला रह गया और स्त्री वहीं बीच में खड़ी रह गई। यीशु ने सीधे होकर उससे कहा, हे नारी, वे कहाँ गए? क्या किसी ने तुझे पर दंड की आज्ञा न दी? उसने कहा, हे प्रभु, किसने नहीं। यीशु ने कहा, जा, मैं भी तुझ पर दंड की आज्ञा नहीं देता, जा और फिर से पाप ना करना। हालेलुया, फिर से पाप मत करना। एक मौका दे दो, मेरे यीशु मसीह के पास आ जाओ, उसका उद्धार कर देगा और आपके जीवन में निजात आ जाएगी, उद्धार आ जाएगा, आप बचाए जाओगे और आपका वंश आशीष होगा, आप भी इज्जत की जिंदगी जियोगे। और अगर आप अच्छे घर से हो और आप बॉयफ्रेंड के चक्कर में, जैसे मैंने बोला पाप के चक्कर में, फिर भी यीशु मसीह स्वागत करते हैं, उनको माफ करके प्रभु में अपने काम में लगा देंगे आपको। और जिन शरीर से आपने गंदे हुए ना, उसी शरीर से प्रभु की महिमा करोगे। स्वागत है आपका, देर ना करें, आइए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद करते हैं स्वामी इस वचन, आग वाले वचन के द्वारा आज मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। आपने मुझे हिम्मत दी इस वचन के द्वारा और आज हर एक बहन का उद्धार हो रहा है, भाई का भी उद्धार हो रहा है, जो पिता इस समय जो क्षमा मांग रहा है और अपने पापों से फिर कर आ रहा है पिता, चाहे वो शादीशुदा हो, चाहे वो मर्द हो, चाहे लड़का हो, चाहे लड़की हो, चाहे वो, चाहे एक महिला हो, पिता आज वो किसी भी एज में हो, किसी भी कहीं भी हो, अगर आज वो इस पाप से छुड़कर तेरे पास आ रहे हैं, क्षमा मांग रहे तो क्षमा कर देना, क्षमा कर देना पिता, क्योंकि आपने मुझे क्षमा करा, इनको भी क्षमा कर देना और हर एक के जीवन में उद्धार कर देना पिता। मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, हाँ और आमीन के साथ। पिता जो प्रायश्चित कर रहा है आँखों में आँसू के साथ और इस काम को छोड़ना चाहता है, अपने इस एडिक्शन को छोड़ना चाहता है, तो प्रभु आज इनको बाहर निकाल लेना पूरी तरह से, और उन पर श्राप ना आए, इन पे दिक्कत ना आए, इन पे तकलीफ ना आए पिता। इस कीचड़ से, इस दलदल से, इस पाप की नगरी से इनको बाहर निकालना, उनका उद्धार करना और पिता परमेश्वर इनका जीवन बचाया जा सके। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन, आमीन। गॉड ब्लेस यू. जय मसीह का। प्रभु ने आपसे बात करी है और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हो, मेरा नंबर लेना चाहते हो, तो कमेंट बॉक्स में मुझसे मांगना, मैं आपका नंबर दूँगा और मुझसे बात करना, परमेश्वर आपको उद्धार करेंगे। गॉड ब्लेस यू. जय मसीह।